हेलो फ्रेंड, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारी इस सीरीज में जिसका नाम है vocabulary ekdum basic se। मैं आशा करता हूँ कि आप सभी स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अपनी तैयारी में जोरों शोरों से लगे होंगे। जैसा कि आपको पता है कि हमारी vocab की सीरीज चल रही है जिसमें अभी तक हमारे 51 क्लासेस ऑलरेडी हो चुकी हैं। अगर आपने अभी तक एक भी क्लासेस नहीं देखी है तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि इस वीडियो के एंड होने के बाद Playlist से जाके सारी क्लासेस को चेक करें, तब आपको पता चलेगा कि हमारा क्लास कितना बेनिफिशियल होता है exam के प्रोस्पेक्टिव से, क्योंकि हम इसमें Mnemonics टेक्निक का यूज करते हैं और साथ ही साथ पिक्चर टेक्निक का भी यूज करते हैं। तो बहुत सारे ऐसे आपको Synonyms Antonyms देखने को मिलेंगे या फिर वन वर्ड मिलेंगे जो थोड़े से डिफिकल्ट होते हैं, तो उनका हम या तो Mnemonics बना लेते हैं और सारे जो Antonyms Synonyms जो भी मैं क्लास में इंक्लूड करता हूँ, इडियम फ्रेजेस, उनके साथ साथ मैं एक पिक्चर अटैच करता हूँ उससे रिलेटेड, ताकि आपको विजुअलाइज करना बहुत ही आसान हो जाए, ताकि जब आप exam में जाओ तो जैसे ही आपको वो क्वेश्चन दिखेगा तो आपको अचानक से स्ट्राइक करेगा, सर ने बताया था कि इसका ये ये पॉसिबल Synonyms हो सकता है, सर ने ये पिक्चर बताया था, सर ने इस इडियम को इस इंसिडेंट से रिलेट करके बताया था, इस वन वर्ड को इस इंसिडेंट से रिलेट करके बताया था। तो आप बड़ी आसानी से सारे सवालों का जवाब कर पाएंगे और अपने नंबर को सिक्योर कर पाएंगे। ठीक है, तो हमारी इस सीरीज में सिर्फ vocab के क्वेश्चन ही नहीं मिलते हैं, आपको देखने को मिलेंगे english grammar के इंपॉर्टेंट रूल, वो इंपॉर्टेंट रूल जिससे आपके exam में क्वेश्चन आते ही आते हैं, डेफिनेटली आते हैं। तो ये क्लास टोटली आपके लिए बहुत ही बेनिफिशियल होने वाला है। ठीक है, और हमारी ये क्लास डेली 5 पीएम पे आती है, मंडे टू फ्राइडे, और सैटरडे संडे में मैं स्पेशल क्लास लाता हूँ, जो आप कमेंट करते हो कि सर मुझे इस टॉपिक पे दिक्कत है, मुझे इस चीज का स्पेशल क्लास चाहिए, तो मैं सारे सब्जेक्ट का ला देता हूँ। ठीक है, और हम सिर्फ अपने क्लास में vocab डिस्कस ही नहीं करते, साथ ही साथ प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन को भी प्रैक्टिस करते हैं। उसके लिए एक क्वेश्चन आंसर का सेशन होता है जहां पे आपको 10 सेकेंड मिलते हैं और आपको क्वेश्चन के आंसर करने पड़ते हैं। ठीक है, तो आज का क्लास बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, तो चलिए जानते हैं आज की क्लास में क्या खास नया है और आज का पहला वर्ड कौन सा है। ठीक है, तो आज का पहला वर्ड vocab का है डेडिकेशन। ठीक है, जो कि आपके लिए चाहिए। अगर आप एक स्टूडेंट के अंदर डेडिकेशन होगा, जिसका मतलब होता है निष्ठा, तो ये exam इजीली क्रैक कर पाएगा। ठीक है, तो डेडिकेशन मतलब क्या होगा, कमिटमेंट। ठीक है, Synonyms की बात कर ले तो हो जाएगा कमिटमेंट, डेवोशन, फेथफुलनेस। मतलब क्या है, आप अपने काम के प्रति ईमानदारी दिखाओ, कमिटमेंट दिखाओ, निष्ठा होनी चाहिए, डेडिकेशन होनी चाहिए, तभी आप किसी भी काम में सक्सेसफुल हो पाएंगे। ठीक है, अब बात कर ले इसके Antonyms की, तो क्या हो जाएगा, एपैथी, इनफिडिलिटी। मतलब क्या है कि उदासीनता हो, मतलब आपको उसमें रुचि ही नहीं, आपका कोई डेडिकेशन ही नहीं हो, डेवोशन ही नहीं हो, तो ये सब क्या हो जाएंगे, इस वर्ड के Antonyms हो जाएंगे। ठीक है, जैसे कि यहाँ पे आप कोट देख सकते हो क्या लिखा है कि achievement is impossible without dedication. ठीक है, अब कोई भी चीज अचीव नहीं कर सकते हो, आपके लिए इम्पॉसिबल हो जाएगा अगर आपके अंदर क्या नहीं है, डेडिकेशन नहीं है। जैसे कि आपके अंदर डेडिकेशन नहीं है कि मुझे exam निकालना है, तो आप exam नहीं निकाल पाओगे, आज पढ़ोगे कल पढ़ोगे, फिर एक महीने सो जाओगे, तो सारी चीजें जीरो हो जाएगी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं।
नेक्स्ट वर्ड है डीपेन। डीपेन मतलब होता है गहरा, ठीक है। डीप मतलब जैसे गहरा होता है तो डीपेन मतलब क्या होता है, गहरा करना, ठीक है। तो इसके सिनोनिम्स क्या क्या हो जाएंगे, इंटेंसिफाई, ठीक है। इंटेंसिफाई भी कोई भी चीज को करते हैं, ठीक है, तो वो गहराई में ही जाते हैं, ठीक है, तो उसको गहरा करना ही बोलते हैं। स्ट्रेंथन, ठीक है, अब किसी चीज को स्ट्रेंथ बनाना है तो उसको गहरा रखते हैं, ठीक है। जैसे अगर कोई पिलर उसकी स्ट्रेंथ बढ़ानी तो क्या करते हैं आप, उसको और भी गहरे में दफन कर देते हो, ठीक है। एग्रावेट भी इसके क्या हो जाएंगे, सिनोनिम। और बात कर ले इसके Antonyms की कि क्या होना चाहिए। अगर कोई भी चीज गहरा उसको ऊपर कर दो, ठीक है, उसको घटा दो, ठीक है, उसको कम कर दो, तो ये सब क्या हो जाएंगे, इसके Antonyms हो जाएंगे। कौन कौन से हो जाएंगे, डिक्रीज और डिमिनिश, ये सब क्या है इसके Antonyms. चलिए नेक्स्ट वर्ड देख लेते हैं। नेक्स्ट वर्ड है डिफेक्ट, ठीक है। अगर किसी भी चीज में डिफेक्ट आ जाता है मतलब क्या आता है, फ्लॉ आ जाता है, मतलब दोष होता है, ठीक है, तो वो चीज क्या होता है, खराब हो जाती है। अगर किसी भी चीज में डिफेक्ट आ जाए, आपको कोई डिफेक्टिव पीस मिल जाए, आप मोबाइल लेने गए और आपको डिफेक्टिव पीस मिल जाए, तो आप क्या करते हो, उसको फेंक देते हो, क्योंकि वो आपके काम का नहीं होता, ठीक है। उसमें क्या होती है, खामी होती है, फ्लॉ होता है, डिफॉर्मिटी होती है। मान लो कि आपने ए, क्या खरीदा, एक फोन खरीदा और वो क्या था, डिफॉर्म था, वो आपका रेक्टेंगुलर ना होके उसमें बीच में डेंट पड़े थे, तो वो क्या था, उसमें फ्लॉ थी, ठीक है, डिफॉर्मिटी थी। तो ये सब क्या है, इसके Synonyms है। बात कर ले Antonyms की, तो क्या होना चाहिए, आप कोई भी चीज लेने जाते हो तो क्या चाहते हो कि वो चीज एकदम परफेक्ट, ठीक है, तो परफेक्शन क्या हो जाएगा, इसका Antonyms हो जाएगा, ठीक। जैसे आपके पीसी में अगर वायरस लग जाए तो क्या हो जाए, आपका पीसी डिफेक्ट हो जाता है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है डेफर। डेफर मतलब क्या होता है, टालना, ठीक है। अब डेफर से ऐसे याद रखो, इसके Synonyms वाला डीफ, ठीक है। तो जो बंदा डीफ होता है, बहरे वो हो जाओगे, ठीक है। डेफर मतलब आप किसी भी चीज के लिए बहरे हो जाते हो, अनसुना कर देते हो, मतलब क्या होता है, उस चीज को आप टाल देते हो कि नहीं आज नहीं करना है, कल करना है, कल नहीं परसों। जैसे कोई टॉपिक आपको हार्ड लगता है, मैथ ही बना रहे हो, कोई टॉपिक हार्ड लगा या english में vocab कोई चीज हार्ड लगता है, तो आप कहते हो आज नहीं करेंगे कल करेंगे, तो इसी को बोलते हैं टालना, ठीक है। तो उसको आप क्या करते हो, पोस्टपोन करते हो, डिले करते हो, उसमें देरी करते हो, तो ये सब क्या हो जाएंगे, इसके Synonyms हो जाएंगे, ठीक है। और बात कर ले Antonyms की, तो क्या करोगे आप, उस चीज को एक्सेप्ट करोगे, नहीं मेरे अंदर ये चीज है, कमी है कि मैं इस चीज को डाल रहा हूँ, ठीक है, तो मुझे अभी ही स्टार्ट कर देनी चाहिए। तो Antonyms क्या हो जाएगा, एडमिट, स्टार्ट, ठीक है। तो ये सब क्या हो जाएंगे, इसके Antonyms हो जाएंगे। नेक्स्ट बात करें, जैसे आप देख पा रहे होंगे यहाँ इमेज से कि क्या कर रहा है, ये टाइम को टाल रहा है, पीछे की तरफ कर रहा है, मतलब चीजों को टाल रहा है कि नहीं डिले कर रहा है। चलिए नेक्स्ट बात कर लें। नेक्स्ट है डेफरेंस। डेफरेंस मतलब होता है सम्मान, ठीक है, किसी को रिस्पेक्ट देना, ठीक है, ओबिसेंस, कंप्लायंस, ये सब क्या है, इसके सिनोनिम्स है, ठीक है। आप किसी में कोई भेदभाव नहीं करते हो, ऐसे आप याद रखना। डिफरेंस मतलब होता है विभिन्नता, ठीक है। तो डिफरेंस ऐसा रखो कि आप डिफरेंस तो ले रहे हो लेकिन कोई भेदभाव नहीं कर रहे, मतलब क्या कर रहे हो, सबका सम्मान कर रहे हो, ठीक है। कोई भी रेफरेंस नहीं ले रहे हो। डेफरेंस मतलब विदाउट एनी रेफरेंस, किसी का रेफरेंस कंसीडर नहीं कर रहा, मतलब सबका सम्मान कर रहे हो, ठीक है। Synonyms क्या हो जाएंगे इसके, रिस्पेक्ट, ओबेसियंस, एक्सेप्टेंस, कंप्लायंस, ये सब क्या है, इसके Synonyms है। तो Antonyms क्या हो जाएगा कि किसी का अनादर करोगे तो क्या करोगे, डिसओबीडियंस करोगे, ठीक है, उसकी बात नहीं मानोगे, उसका अनादर करोगे, सम्मान नहीं करोगे। जैसे कोई लेडी आपके घर आ रही है या कोई गेस्ट आ रहा है तो उसके लिए दरवाजा खोलना क्या होता है, उनका सम्मान, उनके प्रति सम्मान दिखाना होता है, ठीक है। और एक होता है डिफरेंस, मतलब क्या होता है, दोनों में विभिन्नता होती है। जैसे यहाँ पे एप्पल है और यहाँ पे ऑरेंज है, तो दोनों में क्या है, अंतर है, ठीक है। I hope आपको चीजें क्लियर हो गई होंगी। तो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट हमारा वन वर्ड का सीरीज है, ठीक है, जिसमें आज का पहला वन वर्ड है कंसीडर है। यही मैंने आपको होमवर्क दिया था और दुख के साथ कहना पड़ रहा है कि आप सभी लोग उस टाइम लिमिट के अंदर आंसर नहीं किए थे, तो मैंने आपका नाम आज इंक्लूड नहीं किया। तो मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करता हूँ कि जो भी होमवर्क मिलता है उसको आप टाइम लिमिट के अंदर ही कर दे आंसर, ताकि अगले दिन मैं आपका नाम इंक्लूड कर पाऊँ, ठीक है। तो कंसीटेड मतलब क्या होता है, अभिमानी, ठीक है। ऐसे याद रखना कि कहीं पे गए, ठीक है, और वहां पे कोई बंदा बैठा है, अब करे कि कौन, वो जो सीटेड है वो, वो तो बहुत अभिमानी है क्योंकि वो अपना सीट नहीं छोड़ता है, ठीक है। तो कंसीडर से ऐसे याद रखना कि अभिमानी, having too much pride in yourself and what you do, ठीक है। जो भी आप करते हो या आपके अंदर बहुत ज्यादा घमंड होता है, ठीक है, उसी को बोलते हैं कंसीटेड, ठीक है। कौन बैठा है वहां पे, ठीक है, उससे कोई मतलब नहीं। जैसे कि मान लो कि कोई बंदा है बहुत ही अभिमानी है, तो कौन बैठा है कहाँ पे, आपसे यंग, आपके यंगर बैठे हैं या एल्डर बैठे हैं, आप किसी का रिस्पेक्ट नहीं करते हो, आप बस ऐसे बोलते हो कौन बैठा है वहां, मुझे कोई मतलब नहीं, मतलब क्या है, आप अभिमानी है। जैसे यहाँ पे देख पा रहे होंगे इस फिगर से कि ये लेडी क्या है, अभिमानी है, इस बेगर का हेल्प नहीं कर रही है, ठीक है। उसको लग रहा है कि ये भिखारी है, क्यों आ गया है, यहाँ से दफा हो जाए, ठीक है, मतलब इसको अभिमान है अपने पैसों पे। नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है कंसीवेबल। कंसीवेबल मतलब होता है कल्पनीय, जिसकी आप कल्पना कर सकते हो, जिसको आप इमेजिन कर सकते हो, ठीक है, जिसको कंसीव कर सकते हो, ठीक है, कर सकते हो। एबल मतलब क्या होता है, कोई भी चीज करना। तो कंसीव मतलब समझो कि आप कोई भी चीज सपने में कर देख रहे हो, मतलब कल्पना कर रहे हो, कल्पनीय होगा, ठीक है। कैपेबल ऑफ बीइंग इमेजिन और ग्रैस्प मेंटली, ठीक है, ऐसी चीज जिसको आप इमेजिन कर सको या मेंटली दिमाग में उस चीज को क्या करो, ग्रास्प कर सको, उसको उस पर पकड़ बना सको, ठीक। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं।
नेक्स्ट है कंक्यूबिनेज। कंक्यूबिनेज मतलब क्या होता है, बिना विवाह के साथ रहना, ठीक है। आप इसको बोल सकते हो लिव इन, ठीक है। आजकल का ट्रेंड है, क्या है वो, लिव इन। तो हर कोई चाहता है कि वो अपने पार्टनर के साथ क्या रहे, लिव इन में रहे, ठीक है। तो कंक्यूबिनेज होता है बिना विवाह के साथ रहना, जिसको बोलते हैं, जिसको मॉडर्न भाषा में लिव इन भी बोलते हैं, ठीक है। Living together of a man and woman without being married to each other, तो एक महिला और पुरुष साथ में रहते हैं बिना विवाह के, ठीक है, उसी को बोलते हैं कंक्यूबिनेज, लिव इन, ठीक है। वेस्टर्न कल्चर में ये ज्यादा चलता है, आजकल तो हमारे देश में भी चलता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है कंडोमिनियम। कंडोमिनियम में तो क्या होता है, फ्लैट की तरह का घर, ठीक है। A privately held residential apartment in a tower और complex with other privately owned residential unit, ठीक। एक होता है अपार्टमेंट और एक होता है कंडोमिनियम, ठीक है। तो अपार्टमेंट में क्या होता है कि आप उसको किराए पे रहते हो, ठीक है, आपका अपना नहीं होता, आप लेते जरूर हो लेकिन वो आपका अपना नहीं होता। लेकिन कंडोमिनियम में होता है कि एक बड़ा सा बिल्डिंग होता है जिसमें हर कोई अपना अपना फ्लोर, अपना अपना फ्लैट प्राइवेटली ओन्ड होता है, ठीक है। तो उसके कोई चार्ज नहीं देने पड़ते हैं, वो आपका अपना होता है। लेकिन एक ही बिल्डिंग के अंदर बहुत सारे लोग जब अपना अपना एक फ्लैट खरीद लेते हैं, लग्जरियस फ्लैट होता है, तो उसी को बोलते हैं कंडोमिनियम, ठीक है। और जो किराए पे रहते हैं उनमें बोलते हैं अपार्टमेंट, ठीक है। तो आप अंतर याद रखना, ठीक है। कंडोमिनियम क्या होता है और अपार्टमेंट क्या होता है, ठीक है। तो कंडोमिनियम लग्जरियस होगा, ठीक है, जो अपना अपना ओन करोगे वो सिर्फ आपका ही होगा, ठीक है। और अपार्टमेंट में आप फ्लैट लेते हो, किराए पे रहते हो, आपका मन हुआ तो आप उसको छोड़ दो, आगे बढ़ जाओ। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है कन्फेक्शनर, ठीक है। मतलब क्या होता है, मिठाई बेचने वाला। जो भी मिठाई बेचता है, केक बेचता है, उन सबको क्या बोलते हैं, कन्फेक्शनर बोलते हैं। अ कंपनी और person that sell, makes और सेल्स स्वीट्स और चॉकलेट, ठीक है। ऐसी कंपनी या ऐसा व्यक्ति जो क्या बेचता हो, बेचता हो या बनाता हो, क्या मिठाई बनाता हो या फिर चॉकलेट बनाता हो या केक बनाता हो, उन सब के लिए कॉमन वर्ड है कन्फेक्शनर, ठीक है। जैसा आप कन्फेक्शनरी शॉप पे जाते हो, वहां से केक बाई करते हो या चॉकलेट बाई करते हो या मिठाई बाई करते हो, ठीक है, तो वही होता है कन्फेक्शनरी, मिठाई बेचने वाला। नेक्स्ट हमारा इडियम एंड फ्रेजेज का सेशन है, जिसमें पहला इडियम है ब्लू ब्लड, ठीक है, नीला खून। अगर आपका खून नीला है, वो रेयर है, मतलब क्या है, आप कुलीन है, मतलब क्या है, नवल वर्थ है, ठीक है, आप शाही खानदान से ताल्लुक रखते हैं, ठीक है। जैसे देख पा रहे होंगे इनको, ठीक है, ये किंग क्वीन है, और ये देख पा रहे होंगे इसका ब्लड कैसा है, नीला है, मतलब क्या है, ये लाखों में एक है, मतलब क्या है, नबल पर्सन है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं।
नेक्स्ट है बॉडी एंड सोल, ठीक है। तो बॉडी एंड सोल मतलब क्या होता है, जी जान से, पूरी ताकत से, ठीक है। अब कोई भी काम कर रहे हो, अपने शरीर के शरीर के साथ साथ अपनी आत्मा को भी उसमें लगा दे रहे हो, ठीक है। शरीर भी लगा रहे हो, आत्मा भी लगा रहे हो, मतलब क्या है, पूरी जी जान लगा देते हो, ठीक है, पूरी जी जान से उसमें कोशिश करते हो, विथ ऑल योर एनर्जी, ठीक है, अपनी सारी एनर्जी जिसमें लगा देते हो वही हो, उसी को कहते हैं बॉडी एंड सोल। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। आप देख पा रहे होंगे इस पिक्चर से ये बॉडी है और ये सोल है, ठीक है, और ये स्पिरिट है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है बॉयल्स डाउन, मतलब क्या है, संक्षिप्त करना, ठीक है। अगर कोई भी चीज खौलता है, ठीक है, अगर आप पानी रखते हो उसको उबालते हो, उबालते उबालते क्या हो जाता है, वो कम होता जाता है, ठीक है, संक्षिप्त हो जाता है, जो बहुत ज्यादा होता है वो छोटा बन जाता है, ठीक है। तो सम अप टू, ठीक है, कुछ एक्सटेंट तक वो सम अप हो जाता है। तो यही होता है बॉयल्स डाउन का मतलब, ठीक है। इस सब चीजों को आप रिलेट करो डेली लाइफ से। बॉयल्स डाउन मतलब क्या कि आप पानी रखे एक पतीले में, उसको बॉयल कर रहे हो, तो क्या होगा, एक समय के बाद वो चीज क्या हो जाती है, कम हो जाती है, संक्षिप्त हो जाती है, सम अप हो जाती है, ठीक। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है बोन टू पिक, ठीक है। अगर कोई हड्डी ले ले, ठीक है, ऐसा समझो कि दो कुत्ते थे और एक ने हड्डी ले ली, तो दूसरा क्या होगा, हड्डी के कारण उससे झगड़ा करेगा। तो मतलब क्या होता है, फसाद की जड़, झगड़े का कारण। तो झगड़े का कारण क्या था, हड्डी था। आपने दो कुत्ते को एक साथ रखा था और एक हड्डी रख दी वहां पे, अरे कोई एक कुत्ता भी हड्डी उठाता है तो दूसरा उससे झगड़ा करेगा, तो झगड़े का फसाद कौन था, तो वो हड्डी थी। तो इसलिए बोलते हैं बोन टू पिक, मतलब कॉज ऑफ क्वारल, झगड़े की फसाद, ठीक है। आई होप आपको चीजें यादें रहेंगी, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है ब्रेक इन, मतलब बलपूर्वक प्रवेश करना, ठीक है। तो ब्रेक कर रहे हो, कोई भी चीज को तोड़ के अंदर घुस जा रहे हो, मतलब जबरदस्ती का घुस जा रहे हो। तो जैसे कि होता है ना, जो सेंधमार होते हैं, जो डाकू होते हैं, चोर होते हैं, वो क्या करते हैं, बलपूर्वक आपके घर में घुस जाते हैं और सारी चीजों को चुरा लेते हैं, उसी को बोलते हैं ब्रेक इन, फोर्स एंट्री, ठीक है, जबरदस्ती जो घुस जाए, एंट्री कर ले। इंटर अ बिल्डिंग इलीगली, ठीक है, जो गैर कानूनी ढंग से आपके बिल्डिंग में इन कर जाए उसको भी ब्रेक इन बोलते हैं। द रॉबर्ट्स ब्रोक इन और into his house last night, ठीक। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट हमारा पेंडोरा बॉक्स होता है, जिसको हम बोलते हैं भानुमति का पिटारा, ठीक है, जिसको की ले जाते हैं और ऐसे इंसर्ट करते हैं तो वो क्या होता है, ओपन होता है। जैसे आप देख पा रहे होंगे कि कैसे ओपन हो रहा है। तो जब वो ओपन होता है तो उसमें से क्या निकलता है, ठीक है। तो अगर आप हमारे साथ नए जुड़े होंगे तो आपको नहीं पता होगा कि इसमें से क्या निकलता है, लेकिन जो लोग हमारे क्लास के साथ शुरू से जुड़े हैं उन्हें पता होगा कि जब हम ये बॉक्स खोलते हैं तो उसमें से कोई बीमारी नहीं निकलती है, उसमें से बहुत ही अच्छी चीज निकलती है। क्या निकलती है, तो 100 गोल्डन रूल्स किस चीज की, तो english grammar की। तो इसका यूज कहाँ आता है, तो इसका यूज हम करते हैं एरर डिटेक्शन और सेंटेंस इंप्रूवमेंट के क्वेश्चन को सही करने में, ठीक है। तो अभी तक हमने 51 रूल डिस्कस कर लिया, आज हम 52 रूल डिस्कस करेंगे, ठीक है। और मैंने एक साथ 100 रूल इसलिए डिस्कस नहीं किया क्योंकि ये बहुत ही हेक्टिक कार्य हो जाएगा, वीडियो भी लंबी हो जाएगी और आप एक साथ 100 रूल को एक साथ दिमाग में नहीं रख पाओगे, कोई ना कोई आपका रूल स्किप हो जाएगा, आप उस पर बेस्ड क्वेश्चन भी प्रैक्टिस नहीं कर पाओगे, आपके लिए हेक्टिक हो जाएगा। तो मैं क्या करता हूँ कि डेली अपने क्लास में एक एक रूल डिस्कस करता हूँ ताकि आप उस रूल पे बेस्ड मैक्सिमम क्वेश्चन, ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन कर लो और उस रूल को अपने दिमाग में फिट कर लो, क्योंकि ये रूल बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इससे क्वेश्चन आपको डायरेक्ट exam में देखने को मिल जाते हैं, ठीक है। तो अभी तक हमने नाउन, प्रोनाउन, वर्ब के सारे रूल डिस्कस कर लिए, आ-, अभी हमारा एडजेक्टिव का रूल डिस्कस हो रहा है, ठीक है। इसमें बहुत सारे रूल हमने ऑलरेडी डिस्कस कर लिए है, अब एक या दो रूल बचे हैं, उसके बाद हम नेक्स्ट सेक्शन पे मूव ऑन कर जाएंगे, ठीक है। तो आज का रूल क्या कह रहा है कि all the adjective which refer to same noun should be in the same degree of comparison, ठीक है। जितने भी एडजेक्टिव हैं जो एक सेम नाउन को रेफर करते हैं, ठीक है, एक ही चीज को, तो उनका डिग्री जो होता है कंपैरिजन का सेम होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि कोई आपका सुपरलेटिव डिग्री है उसका कंपैरिजन आप कर रहे हो पॉजिटिव डिग्री से, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। सुपरलेटिव डिग्री का कंपैरिजन सुपरलेटिव डिग्री से ही होगा, ठीक है। आइए सेंटेंस के माध्यम से सीखते हैं कि क्या कह रहा है। He is the wisest and honest worker in the office, ठीक है। तो आप देख पा रहे हैं वाइजेस्ट क्या है, सुपरलेटिव डिग्री है, ऑनेस्ट क्या है, पॉजिटिव डिग्री है, तो दोनों का कंपैरिजन नहीं कर सकते क्योंकि बंदा तो एक ही है, ठीक है। इसी के बारे में कह रहे हैं, ही के बारे में ही बता रहे हैं, मतलब नाउन क्या है, सेम है। तो अगर नाउन सेम है, जो भी बंदे के बारे में करें, नाउन या प्रोनाउन जो भी सेम है, तो उसके साथ क्या होना चाहिए, कंपैरिजन जो भी डिग्री का होगा वो क्या होना चाहिए, सेम होना चाहिए। तो करेक्ट क्या हो जाएगा, he is the wisest and most honest, ठीक है। अब ये भी सुपरलेटिव, ये भी सुपरलेटिव हो गया, वर्कर इन दी ऑफिस, ठीक है। तो इस रूल को आप याद रखना, इससे डायरेक्ट आपको क्वेश्चन देखने को मिल जाएंगे एरर डिटेक्शन में या सेंटेंस इंप्रूवमेंट में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट सेक्शन पे चलते हैं, नेक्स्ट क्या कह रहा है। तो नेक्स्ट हम बात करेंगे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, ठीक है, vocab की। तो 18 जुलाई के हमने शिफ्ट फर्स्ट सेकंड थर्ड की बात ऑलरेडी कर रखी है प्रीवियस क्लास में, तो आज हम बात करेंगे शिफ्ट 4 की, ठीक है। तो हर क्वेश्चन के लिए आपको 10 सेकंड मिलेंगे और आपको उस 10 सेकंड में क्वेश्चन का आंसर करना पड़ेगा, ठीक है। तो आज का पहला क्वेश्चन कह रहा है कि आपको Antonyms बताना है इस अंडरलाइन वर्ड के लिए, और अंडरलाइन वर्ड क्या है, प्लाइट, ठीक है। और आपको 4 ऑप्शन मिलेंगे, प्रीडिकामेंट, एडवांटेज, डायलेमा, क्वांडरी, ठीक है। फटाक से आंसर करना, बहुत ही इजी है।
तो इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही सही आंसर कर दिया होगा। तो प्लाइट का जो एंटोनिम्स होगा वो क्या हो जाएगा, एडवांटेज, ठीक है। प्लाइट का क्या हो जाएगा एंटोनिम्स, एडवांटेज हो जाएगा। तो प्लाइट मतलब क्या होता है, दुर्दशा, मतलब इसकी स्थिति सही नहीं होगी, उसका कोई लाभ नहीं होगा, हानि होगा आपकी, ठीक है। अगर आपका दुर्दशा हो जाए, आपकी स्थिति सही नहीं है, तो क्या होगा, आपका हमेशा हानि ही होगा, लाभ नहीं होगा, ठीक है। तो क्या बोल सकते हैं आप इसको, दुर्दशा हो गया तो हेल बन गया, आपकी लाइफ क्या बन गई, हेल बन गई, ठीक है। तो बात कर लेते हैं प्रीडिकामेंट। प्रीडिकामेंट मतलब होता है स्थिति, ठीक है, जो आपकी स्थिति है। तो इसका मैंने आपको कल बताया था सिनोनिम्स क्या क्या बताया था, स्टेट बताया था, सिचुएशन बताया था, केस बताया था, ठीक है। तो ये सब क्या हो जाएंगे, इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। एडवांटेज का सिनोनिम्स आपको बताने की जरूरत नहीं। एडवांटेज मतलब क्या होता है, फायदा, लाभ, बेनिफिट, ठीक है, प्रॉफिट, वेलबींग, ठीक है। बात कर ले डायलेमा की। डायलेमा क्या होता है, तो डायलेमा मतलब होता है दुविधा, ठीक है। अब डायलेमा में कब पढ़ते हो, जब आपको कोई भी चीज पे डाउट हो जाए, ठीक है। तो इसका सिनोनिम्स हो जाएगा डाउट हो जाएगा, और क्या हो जाएगा आपको सस्पेंस हो, ठीक है, संदेह हो, क्या हो जाएगा सस्पेंस, ठीक। और क्या होता है, एक और होता है थ्रोनी, थ्रोंग होता है, थ्रोंग, थ्रोनी नहीं थ्रोंग, ठीक है, थ्रोंग भी होता है इसका। और बात करें क्वांडररी, क्वांडररी मतलब होता है आशंका, ठीक है, शक हो जाता है आपको, ठीक है, आशंका होता है कि ऐसा ना हो जाए, कुछ गलत ना हो जाए, ठीक है। तो आप क्या होते हैं, आशंका होता है तो आप डर में जीते हो, ठीक है। तो आपको क्या होता है, फियर होता है, ठीक है, आपको लगता है कि कहीं इसमें तो रिस्क तो नहीं, तो रिस्क भी इसका क्या हो जाएगा सिनोनिम। जब आपको आशंका होता है कि कुछ बुरा होने वाला है, ठीक है, कहीं रिस्क तो नहीं ले रहा मैं, कुछ डर लगता है, तो ये सब क्या हो जाएंगे, इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। चलिए नेक्स्ट बात कर ले। नेक्स्ट आपको सिनोनिम्स बताना है सर्टेन का, ठीक है, दस सेकेंड मिलेंगे। डाउटफुल, अप्रूवल, कॉशन, डेफिनेट, बहुत ही इजी है, फटाक से आंसर करना। तो इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही सही आंसर कर दिया। तो कल भी मैंने ये वर्ड बताया था, सर्टेन मतलब क्या होता है, अभी बताया डेफिनेट होता है, निश्चित होता है, जो चीज क्या हो, श्योर हो, जो चीज श्योर होगा तो क्या होगा, वो चीज फिक्स भी होगा, ठीक है। तो ये सब क्या हो जाएंगे, इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। डाउटफुल अभी बताया, जिसमें संदेह हो आपको, सस्पेक्ट हो, स्क्रू वो बोल सकते हैं, सस्पेक्ट, ठीक है। और क्या होता है, को संदेह होता है तो आप कोई भी चीज को स्क्रू कर देते हो तो स्क्रू भी हो जाएगा, इसके क्या सिनोनिम्स हो जाएंगे, ठीक है। और क्या हो सकता है, डिंजी, ठीक है, डिंजी भी होता है।
डिंजी भी क्या है, इसके सिनोनिम्स है। अप्रूवल मतलब पता ही है, स्वीकार करना, कोई भी चीज को अप्रूव करते हो मतलब स्वीकार करते हो, ठीक है, उसको सैंक्शन कर देते हो, परमिशन दे देते हो, ठीक है। कॉशन मतलब क्या होता है, सावधानी, ठीक है। तो सावधानी कैसे बरतते हो आप, केयर करते हो किसी चीज का, ठीक है, विजिलेंस होते हो, ठीक है। ये सब मैं आपको प्रीवियस क्लास में ऑलरेडी बता चुका हूँ, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपको सिनोनिम्स बताना है अंडरलाइन वर्ड का। वो अंडरलाइन वर्ड कौन सा है, तो डिग्रेडेशन, ठीक है, बहुत ही इजी वर्ड है। इसके लिए आपको चार ऑप्शन मिलेंगे, डीजेनरेशन, हजार्ड, अप्रूवल और पॉल्यूशन, ठीक है। अप्रूवल है, फटाक से आंसर करना। तो इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही से आंसर कर दिया होगा। तो डिग्रेडेशन मतलब क्या होता है, किसी भी चीज को डिग्रेड कर दोगे तो उसका क्या हो जाएगा, पतन हो जाएगा, फॉल हो जाएगा, डीजेनरेशन हो जाएगा, तो यही इसका करेक्ट सिनोनिम्स हो जाएगा। हजार मतलब जो खतरा हो, ठीक है, खतरनाक हो, डेंजर, मेनेंस, ये सब मैं आपको ऑलरेडी करवा रखा हूँ। अप्रूवल अभी ही बताया। पॉल्यूशन मतलब क्या होता है, ठीक है, पॉल्यूशन मतलब क्या होता है, प्रदूषण, ठीक है। तो प्रदूषण कैसे फैलाओगे, ठीक है, कंटामिनेट कर दो या क्या कर दो, कोई भी चीज को क्लॉग कर दो, ठीक है, कोई भी चीज को क्लॉग कर देते हो, जैसे जाम कर देते हो, अपने वॉशरूम वाले वॉशरूम को कर दिया क्लॉग, तो क्या हो जाएगा, कंटामिनेट हो जाएगा, सारा पानी दूषित हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपको इस ईडियम का मतलब बताना है। ईडियम क्या है, to be in two minds, मतलब क्या है कि आप दो माइंड्स में, दो दिमाग में, मतलब क्या होना चाहिए, to work on somebody else advice, to be in a critical state, to be dominated by someone else, to be uncertain, ठीक है। दस सेकंड मिलेंगे, फटाक से आंसर करना कि क्या इसका सही आंसर होगा। बहुत ही इजी ईडियम है, बहुत बार पूछा जा चुका है ssc के द्वारा। तो इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही से आंसर कर दिया होगा। तो क्या होगा, to be in two mind, दो, दो दिमाग में मतलब कोई भी चीज सर्टेन नहीं है, टू बी अनसर्टेन, यही हो जाएगा इसका करेक्ट, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपको ईडियम बताना है। ईडियम क्या है, फॉलिंग फोल, ठीक है। उसके लिए चार ऑप्शन मिलेंगे, quite puzzled with, having an amicable talk with, maintaining a sort of coldness, quarrelling with, ठीक है। तो फटाक से आंसर करना क्या होगा इसका सही मतलब, फॉलिंग फॉल का मतलब, ठीक है। तो इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही सही आंसर कर दिया होगा। तो फॉल मतलब क्या होता है, कोई भी चीज महकता है, सड़ा सा, गंदा सा, ठीक है, तो बदबू होता है। तो कोई भी चीज बदबू कब देगा, मतलब आप कोई भी चीज खराब कर रहे हो कोई भी चीज को, तो कब खराब करते हो, जब झगड़ा कर लेते हो, ठीक है, किसी से झगड़ लेते हो, तो यही इसका सही मतलब हो जाएगा क्वारलिंग विथ, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं।
आपको नेक्स्ट बताना है वन वर्ड, ठीक है। इस ग्रुप ऑफ वर्ड के लिए आपको वन वर्ड बताना है। ग्रुप ऑफ वर्ड क्या है? Animal living both on land and water, ठीक है, उसको क्या बोलते हैं? एम्फीबियन, मैरीन, अर्बोरियल, टेरेस्ट्रियल, ठीक है। बहुत ही इजी है, सबसे इजी पीजी क्वेश्चन है आज का। फटाक से आंसर करना, दो सेकंड काफी था आपके लिए। तो इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही से आंसर कर ही दिया होगा। तो उसको क्या बोलते हैं? एम्फीबियन, ठीक है, जो जल में भी रहता है और भूमि पे भी रहता है। नेक्स्ट आपको क्या बताना है? Antonyms बताना है, ठीक है, किसका? तो ब्लूमिंग का, ठीक है। तो फटाक से आंसर करना, चार ऑप्शन है, फ्लोरिशिंग, ग्रोइंग, स्प्राउटिंग, फेडिंग, ठीक है। आप आसानी से एलिमिनेट कर सकते हो वर्ड को, फटाक से आंसर करना। तो इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही सही आंसर कर दिया होगा, ठीक है। तो इसका करेक्ट Antonyms क्या हो जाएगा? फेडिंग हो जाएगा, ठीक है। कोई भी चीज ब्लूम कर रहा है मतलब क्या हो रहा है? विकसित हो रहा है, वो चीज डेवलप हो रहा है, ठीक है। ब्लूमिंग मतलब डेवलपिंग हो गया, ठीक है। फेडिंग मतलब होता है पतन हो जाना, कोई भी चीज फेड हो रहा है मतलब डिके हो रहा है, ठीक है, और डिम हो जा रहा है, ठीक है, डिम, डिके, ये सब क्या है? इसके Synonyms है। फ्लोरिशिंग मतलब क्या होता है? समृद्ध, कोई भी चीज फ्लोरिश है मतलब समृद्ध है। आप इसको बोल सकते हो एफ्लुएंस बोल सकते हो, एफ्लुएंस, ठीक है। एफ्लुएंस भी क्या हो जाएंगे? इसके Synonyms हो जाएंगे। ग्रोइंग मतलब जो बढ़ रहा है, जिसमें विकसित हो रहा है, इंक्रीजिंग हो रहा है। स्प्राउटिंग मतलब क्या होता है? अंकुरन, ठीक है। जैसा कि आप चना वगैरह को पानी में रख देते हो, सोख करके रख देते हो, तो क्या होता है? वो अंकुरित हो जाता है। कोई भी सीड को रखते हो तो वो अंकुरित होता है, वही होता है स्प्राउटिंग, अंकुरित होना, अंकुरन। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपको वन वर्ड बताना है इस ग्रुप ऑफ वर्ड के लिए। ग्रुप ऑफ वर्ड क्या है? Something that is absolutely necessary that you can not do without. कोई भी चीज बहुत ही ज्यादा नेसेसरी है जिसके बिना आप कुछ कर ही नहीं सकते, ठीक है। चार ऑप्शन है, इंसुलर, आइसोलेटेड, इंडिस्पेंसेबल, इंटॉलरेंट, ठीक है। फटाक से आंसर करना, बहुत ही इजी है, आसानी से एलिमिनेट कर पाओगे आप लोग। तो इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही से आंसर कर दिया होगा। तो क्या होगा? इंडिस्पेंसेबल, ठीक है, जिसके बिना आपका काम ही नहीं चले, ठीक है, उसको डिस्पेंस ही नहीं कर सकते, उसको अलग कर ही नहीं सकते हो, ठीक है। इनटॉलरेंट जिसको आप सह नहीं सकते, इंसुलर आपका दांत, ठीक है, ये इंसुलर होता है जब से फ्रंट होता है, जो आपका नुकीला दांत होता है उसको क्या बोलते हैं? कैनाइन बोलते हैं, ठीक है। आइसोलेटेड मतलब अकेला, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपको Antonyms बताना है किसका? तो हैवी का। बहुत ही इजी है आज का, तो इजी पीजी क्वेश्चन ये भी है, ठीक है। मैसिव, लाइट, बिग, लार्ज, आसानी से आप एलिमिनेट कर लोगे, बहुत ही तुच्चू सा क्वेश्चन है, ठीक है। फटाक से आंसर करना।
तो इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही से आंसर कर दिया। तो कोई भी चीज हैवी है, भारी है, मैसिव है, तो मैसिव, बिग, लार्ज, ये सब क्या है, एक दूसरे के सिनोनिम्स है। तो क्या होगा इसका Antonyms, करेक्ट एंटोनिम्स लाइट मतलब हल्का, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट आपका होमवर्क क्वेश्चन है, ठीक है। इस ग्रुप ऑफ वर्ड के लिए ओ डब्ल्यू एस बताना है, मतलब क्या बताना है, वन वर्ड बताना है, ठीक है। To officially take something away from somebody, ठीक है। देख पा रहे हो आपके लिए पिक्चर भी दे दिया है रेफरेंस के लिए। तो आपको कब से कब तक बताना है, इस वीडियो के एंड होने के बाद, ठीक है। तो 5:30 पी एम से लेके आपको कब तक बताना है, तो 10 पी एम सेम डे, ठीक है, 10 पी एम सेम डे बताना है, ठीक है, ताकि मैं आपके कमेंट इंक्लूड कर पाऊँ नेक्स्ट क्लास में। और आपको स्कोर भी बताना है कि आपको कितने मार्क्स आए हैं 9 आउट ऑफ, ठीक है। तो स्कोर शेयर करना ना भूले, ठीक है। होमवर्क और स्कोर जरूर से जरूर शेयर करें, आपका ही फायदा है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। आज का क्लास आपको कैसा लगा, अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर दे, अपने दोस्तों में vocab की सीरीज शेयर कर दे जिन्हें vocab पढ़ना है एकदम बेसिक लेवल से, जिन्हें vocab से प्यार करना है, ठीक है, जिन्हें vocab को अपनी डे टू डे लाइफ में उतारना है, जिन्हें vocab आसानी से समझना है, ठीक है, तो उन्हें जरूर से जरूर शेयर करें, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं फिर नेक्स्ट लेक्चर में, कुछ नया लाने की कोशिश करूंगा। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, टेक केयर।